अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ chicken steam roast की रेसिपी। Chicken steam roast वैसे तो बहुत सारी वेज़ में बनता है, लेकिन जो रेसिपी मैं आपके लिए लेके आई हूँ इससे आपके चिकन के अंदर तक टेस्ट भी आएगा, आपका चिकन मॉइस्ट भी बनेगा और ये बहुत ही ईजी रेसिपी भी है। अक्सर शादियों में या कमर्शियल वेज़ में आपने चिकन खाया होगा, ये उससे थाउजेंड टाइम्स बेटर है। तो अगर आप भी मेरी रेसिपी फ़ॉलो करना चाहते हैं और chicken steam roast का बेस्ट रिज़ल्ट चाहते हैं तो हम चलते हैं हमारी वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ की मुर्गियाँ ले ली हैं। एक मुर्गी के मैंने तकरीबन एट पीसेस कराए हैं और इनको मैंने घर पर कुछ इस तरह के कट्स लगा लिए थे। सबसे पहले मैंने यहाँ पर इसको थ्री टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट लगाकर पहले ही रख दिया है। फिर इसमें मैंने डाला है हस्बे ज़ायका नमक, वन कप वाइट विनेगर, सफ़ेद सिरका। उसके बाद हम इसमें इतना पानी डालेंगे कि हमारा चिकन इसमें अच्छी तरह से डिप हो सके। अब हमने तमाम इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। मैं यहाँ ज़रा ज़्यादा चिकन बना रही हूँ, आप चाहें तो अमाउंट को हाफ़ भी कर सकते हैं। तो अब हम चिकन को रेस्ट देंगे तकरीबन फ़िफ़्टीन मिनट्स के लिए। तो यहाँ आप देख सकते हैं हमारा चिकन फ़िफ़्टीन मिनट्स के बाद रेडी है। अब मैं इसका सारा पानी गिरा कर चिकन को अच्छी तरह से खुश्क कर लूँगी। खुश्क करने के बाद हमने चिकन को फ्राई कर लेना है, लेकिन हमने इसको हाफ़ कुक करना है। इससे क्या होगा, आपका चिकन बहुत अच्छा सा रेडी होगा और कमर्शियली जो रेसिपीज़ होती हैं उनमें भी अक्सर ऐसा ही किया जाता है। हमने यहाँ मीडियम आंच पर चिकन को फ्राई कर लिया है। हम एट ए टाइम बहुत सारे पीसेस नहीं डालेंगे। याद रहे आपने चिकन को फुल कुक नहीं करना, सिर्फ हाफ़ कुक करना है हमने। अब देख सकते हैं हमारा तकरीबन चिकन रेडी है यहाँ पर हाफ़ कुक। तो अब हम इसको निकाल लेंगे। इसी तरह हम बारी बारी सारा चिकन अपना रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा सारा चिकन तकरीबन फ्राई हो चुका है। हम तैयार करने लगे हैं चिकन का मैरिनेट, जिसके लिए हमने सबसे पहले लिया है हाफ़ कप चाट मसाला, वन एंड हाफ़ कप दही, टू टेबल स्पून हमने यहाँ क्रश्ड रेड चिलीज़ यानी कुटी लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है, हाफ़ टेबल स्पून यहाँ आ जाएगी सफ़ेद मिर्च, वन टेबल स्पून खुश्क धनिया, पिसा हुआ खुश्क धनिया, वन टेबल स्पून ज़ीरा, हस्बे ज़ायका नमक, फिर मैंने इसमें डाला है फ़ूड कलर। कमर्शियल रेसिपीज़ में जो आपको कलर नज़र आता है वो दरअसल फ़ूड कलर का होता है। ये भी मैंने वन टेबल स्पून यूज़ किया था। केचप हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पर हाफ़ कप, इससे फ्लेवर बहुत इन्हांस होगा। टू टेबल स्पून यहाँ जा रहा है हमारे पास red sauce, red chilli sauce जा रही है हमारे पास। अब मैं इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। अगर इसमें किसी भी किस्म के लम्प्स हैं तो उनको अच्छी तरह से तोड़कर इसको अच्छे से मिक्स कर लें। बहुत सारी कमर्शियल रेसिपीज़ में टाटरी का भी इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन हम वो यहाँ यूज़ नहीं कर रहे। उसके लिए हमने क्या किया है, यहाँ पर हम टू टेबल स्पून ले रहे हैं सफ़ेद सिरका, टू टेबल स्पून हमने लिया है लेमन जूस। इन सबको भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो हमारा मसाला अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। हम चिकन को इसके अंदर अच्छी तरह से कोट करेंगे। फिर हम इसको एक कढ़ाई में डालेंगे और इसी मसाले के अंदर हम इसको कुक होने देंगे। याद रहे, इसी मसाले में हम कुक करेंगे तो ये मसाला बहुत अच्छी तरह से इसके अंदर चला जाएगा और टेस्ट हमारा बहुत अच्छा डेवलप होगा और चिकन भी मॉइस्ट रहेगा। कढ़ाई मैंने चिकन डालकर इस पर बारीक कटा हुआ अदरक डाला है। अब मैं कढ़ाई का ढक्कन बंद कर कर इसको 40 टू 45 मिनट्स के लिए बहुत ही आहिस्ता आंच पर कुक होने दूँगी। तो 45 मिनट्स के बाद आप देख सकते हैं चिकन रेडी है। इसके नीचे भी आपको कुछ मसाला नज़र आ रहा है, वो आप यूज़ कर सकते हैं फर्दर किसी भी रेसिपी में। तो आप देख सकते हैं ये कितना डिलीशियस लग रहा है, बहुत ही मॉइस्ट बना था। तो अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई है और आप इसको घर पर बनाना चाहते हैं तो ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना ना भूलिएगा। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।